gujarat पहुंचते ही सिसोदिया ने भाजपा को चटाई धूल, modi और शाह के उड़े होश। gujarat के लंबे प्रवास पर पहुंचे मनीष सिसोदिया ने bjp पर झूठ बोलने का आरोप लगाया है। अहमदाबाद स्थित साबरमती आश्रम पहुंचकर मनीष सिसोदिया ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को नमन किया और आश्रम को देखा। इसके बाद आश्रम की शराब नीति को लेकर जब सवाल किया गया तो सिसोदिया ने bjp की तरफ से झूठे आरोप लगाने की बात कही। सिसोदिया ने कहा कि bjp सिर्फ झूठ बोल रही है। बताते चले कि सिसोदिया शराब नीति को लेकर सी बी आई जांच का सामना कर रहे हैं। मनीष सिसोदिया ने साबरमती आश्रम आकर कहा कि बापू से प्रेरणा मिलती है और ये प्रेरणा लड़ने के लिए प्रेरित करती है। मनीष सिसोदिया अगले छह दिन तक बस अब परिवर्तन चाहिए यात्रा के जरिए उत्तर gujarat के तमाम जिलों का भ्रमण करेंगे। सिसोदिया इस दौरान लोगों से संवाद भी करेंगे और लोगों से मिलकर परेशानी को भी समझेंगे। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने साबरमती आश्रम की विजिटर बुक में लिखा, साबरमती आश्रम में जब भी आता हूं पूज्य बापू की उपस्थिति की प्रेरणा और ऊर्जा को यहाँ अनुभव करता हूँ। उसे शब्दों में बयां करना असंभव है, लेकिन यहाँ आकर हमेशा समाज की शिक्षा और स्वास्थ्य, रोजगार की दिशा में काम करने की प्रेरणा और मार्गदर्शन मिलता है। बापू के दिखाए मार्ग पर चलकर ही भारत दुनिया का नंबर एक राष्ट्र बनेगा। जय हिंद। इससे पहले सिसोदिया ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद kejriwal के काम और मॉडल की तारीफ की थी। फिलहाल आप इस खबर के बारे में क्या सोचते और समझते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइए। न्यूज डेस्क से प्रिया।